हे दोस्तों, welcome to study IAS. और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Coal Crisis के बारे में। हम देखेंगे आखिर ये Coal Crisis क्या है और आप लोग को ये भी बताऊंगा कि आखिर ऐसा क्या हुआ है कि जो हमारी कोल माइनिंग है अब वहाँ से जो प्रोडक्शन हो रहा है कोल का वो कम हो चुका है, और क्या और वजह हैं जिन वजह से यहाँ पे जितने भी इंडिया के अंदर Thermal Power Plants हैं वहाँ पे कोल की shortage देखने को मिल रही है। ओके दोस्तों, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा जिससे कि आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो सके इस Coal Crisis के बारे में और हमारी गवर्नमेंट क्या कह रही है कि वो इसके लिए क्या काम या क्या कदम उठा रही है जिससे कि ये जो Coal Crisis है ये कम देखने को मिले। ओके दोस्तों, या फिर ये जो Coal Crisis है ये कब ख़त्म होगा, सब कुछ अपनी आज की वीडियो में हम लोग इन डिटेल पढ़ने वाले हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा जिससे कि आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो सके। लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज़, जागृति अवस्थी जी की यहाँ पे एयर टू आई है इस एग्जामिनेशन के अंदर, और टॉप ट्वेंटी में सात ऐसे रैंकर थे जिन्होंने Unacademy से पढ़ाई करी थी। टॉप फिफ्टी के अंदर पंद्रह और वन सेवेंटी से ज़्यादा बच्चों ने इस एग्जाम को क्रैक करा है। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं इस एग्जाम को क्रैक करना तो छः अक्टूबर से नए बच्चे स्टार्ट हो चुके हैं, आप लोग जाके इन्हें अवेल कर सकते हैं जो भी आपके अपकमिंग ईयर्स हैं उनके लिए। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको टॉप एजुकेटर मिलेंगे जो कि आपकी प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा बढ़िया करने में आपकी मदद करेंगे। ओके, काफ़ी सारे ऐसे फीचर्स हैं जो कि सिर्फ आपको Unacademy प्रोवाइड करवाता है, और अगर दोस्तों आप लोग code study I A S use करते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पे दो तरीके के सब्सक्रिप्शन हैं, जो भी आपकी मर्जी है वो आप ले सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं आखिर ये क्या है। ओके, ये जो Coal Crisis है ये कब स्टार्ट हुआ है और ये क्यों हो रहा है। तो बता दूं मैं यहाँ पे कि जो इंडिया के Thermal Power Plant हैं वो इस टाइम पे अभी करंटली बता दूं Coal Shortage की दिक्कत को देख रहे हैं। यहाँ बताया जा रहा है कि ऑन एन एवरेज चार दिनों से आप कह सकते हैं पूरे ही इंडिया में जितने भी यहाँ पे thermal station हैं वहाँ पे जो कोल की shortage है वो देखने को मिली है। जो हमारे Union Power Minister हैं R K Singh, उन्होंने ये कहा है कि जिस वजह से आप कह सकते हैं जो supply crunch हो रहा है, अगर ऐसे power cut in country के अंदर देखे जाते हैं तो यहाँ पे आप कह सकते हैं जो कोल की सप्लाई है वो काफ़ी uncomfortable देखी जाने वाली है अगले छः महीने तक। ओके दोस्तों, तो ये सारी बातें जो हैं हमारे अभी जो Union Power Minister हैं उन्होंने बताई हैं। ओके, लेकिन अब बात करते हैं आखिर ये Coal Shortage क्यों हो रहा है और इसकी मेन प्रॉब्लम क्या है या फिर ऐसा क्यों हो रहा है, मेन वजह क्या है। तो देखिए, जो कोल स्टॉक इंडिया के है अंदर है इस टाइम पे, वहाँ पे ये बताया जा रहा है कि इंडिया के जितने भी Thermal Power Plant हैं वहाँ पे चार दिनों से जो इसका स्टॉक है वो ख़त्म होते जा रहा है। अगर गवर्नमेंट के रिकमेंडेशन के बारे में बात करें तो ऐसा स्टॉक जो कि चौदह दिन तक चलना चाहिए वो अब मात्र चार दिनों में ख़त्म हो जा रहा है। चार अक्टूबर के बारे में बात करें तो यहाँ पे सोलह ऐसे Thermal Power Plant थे जिनका जो पावर जनरेशन कैपेसिटी है वो है seventeen thousand four hundred seventy five megawatt. अब उनके पास एक भी दिन का कोल स्टॉक अवेलेबल ही नहीं है। फोर्टी फाइव आप ऐसे कह सकते हैं Thermal Power Plant हैं जो कि पावर जनरेट करते हैं 59,790 मेगावाट अब उनके पास मात्र और मात्र दो दिन का आप कह सकते हैं यहाँ पे कोल स्टॉक है, जो कि काफ़ी आप कह सकते हैं यहाँ पे चिंता वाली बात है, क्योंकि अगर वहाँ के कोल जो हैं वो ख़त्म होते हैं तो अब जो इलेक्ट्रिसिटी वहाँ जनरेट होगी वो नहीं हो पाएगी, जिस वजह से आप कह सकते हैं ऑल ओवर इंडिया में इसका असर देखने को मिलेगा। मैं बता दूं जितने भी यहाँ पे प्लांट्स हैं जो कि पावर जनरेट करते हैं, अप्रॉक्सीमेटली जो कैपेसिटी है वो 132 गीगावाट की है, किसमें से 165 गीगावाट कैपेसिटी जो मॉनिटर करते हैं हम लोग डेली, वहाँ पे आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं क्रिटिकल और सुपर क्रिटिकल लेवल देखे जा रहे हैं कोल स्टॉक के, ख़त्म हो रहे हैं बेसिकली। और ये जो आप कह सकते हैं शॉर्टेज देखी जा रही है कोल की, ये काफ़ी ज़्यादा ऐसी जगहों पे है जहाँ पे आप कह सकते हैं नॉन पिटहेड प्लांट्स हैं या फिर ऐसे प्लांट हैं जो कि काफ़ी दूर हैं कोल माइल से, जहाँ पे आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं ऐसे प्लांट होते हैं जहाँ पे जो कोल होता है वो ट्रेन से भिजाना पड़ता है। ओके, तो वहाँ पे अगर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है जहाँ पे काफ़ी टाइम लग सकता है, तो इस हिसाब से आप कह सकते हैं 108 प्लांट में से 98 प्लांट ऐसे हैं जहाँ पे ये चीज़ें हमें देखने को मिलेगी, जहाँ पे जो लेवल है वो क्रिटिकल लेवल है स्टॉक के लिए। और आप कह सकते हैं ये सारी बातें जो करनी है अगले आठ दिनों के लिए बताई जा रही हैं। जो इंडिया में जो कोल आप कह सकते हैं जलाया जाता है Thermal Power Plant के अंदर, उसका जो अकाउंट के बारे में बात करें तो वो है 208.8 गीगावाट, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 54% है इंडिया का जो ओवरऑल आप कह सकते हैं जनरेशन कैपेसिटी है, जो कि है 388 गीगावाट की। ओके, तो आप कह सकते हैं ये जो ऐसे प्लांट हैं जहां पे दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। आगे बात करते हैं आखिर क्या रीज़न है, किस वजह से यहाँ पे जो Coal Shortage है वो देखने को मिल रही है, और क्या ऐसा आप कह सकते हैं पहली बार देखने को मिला है, या ये सारी बातें हैं, सब कुछ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बता दूं कि जिस तरीके से यहाँ पे हमारी इकोनॉमी रिकवर कर रही है अभी कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से, आप कह सकते हैं ऐसे जो इशूज़ हैं ये देखने को मिलेंगे, क्योंकि अभी क्या है आप कह सकते हैं पूरे इंडिया के अंदर हर एक आप कह सकते हैं इंडस्ट्री चालू है और कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज़ को यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ती है, तो इस वजह से आप कह सकते हैं ये भी एक इशू हो सकता है। लेकिन इससे ज़्यादा इशू जो है वो आगे डिस्कस करता हूँ मैं, जो कि काफ़ी आप कह सकते हैं इंपैक्टफुल इशू रहने वाला है। इंडिया के अंदर बेसिकली अभी तक 124 बिलियन यूनिट्स जो हैं पावर की वो बताई जा रही है, जो कि कंज्यूम करी जाती थी अगस्त 2021 में। और अगर हम लोग इसका कंपैरिजन करें अगस्त 2019 से, तो आप कह सकते हैं 2019 के टाइम पे 106 बिलियन यूनिट पावर की यूज़ करी जाती थी। ऐसा हो सकता है कि ऐसा जो हो रहा है वो पेंडेमिक के इम्पैक्ट की वजह से भी ना हो सके। देखिए यहाँ पे ये बता दूं मैं आपको कि जो coal fired thermal power plants हैं, आप कह सकते हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रपोर्शन में डिमांड रहती है, क्योंकि उनका मेन काम तो वहीं से रहता है। और वहाँ पे आप कह सकते हैं यहाँ पे 66.4% से आप कह सकते हैं ये बढ़ गया है, जो कि पहले 61.9% था। ओके, यहाँ पे काफ़ी सारे रीज़न बताए जाते हैं कि किस वजह से ये चीज़ें देख, देखने को मिल रही हैं हमें। तो जो आप कह सकते हैं यहाँ पे हायर डेली डिमांड है वो धीरे धीरे करके आप कह सकते हैं पूरी डिमांड कंट्री वाइड में ही अब हिट कर रही है, इंक्रीज कर रही है, जो कि कह सकते हैं 174 गीगावाट है अक्टूबर 4 में। ओके, और अगर ऐसे ही डेट के बारे में बात करें हम लोग यहाँ पे तो 15 गीगावाट जो है अब और ज़्यादा बढ़ चुका है 2020 के अगर हम लोग डेट के हिसाब से चलें। काफ़ी सारे और रीज़न बताए जा रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे जो रीज़न बताया जाता है वो ये है कि इस टाइम पे अप्रैल से लेकर जून के महीने में काफ़ी ज़्यादा बारिश देखी गई थी, तो जो एरियाज़ हैं जहाँ पे आप कह सकते हैं कोल माइनिंग होती है वहाँ पे इसके प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा लो हो रहे थे और आप कह सकते हैं कुछ ही यहाँ पे जो डिस्पैचेस थे वो देखे गए थे कोल के कोल माइनिंग से। तो ये सारी बातें भी रीज़न बनती हैं जब आप कह सकते हैं यहाँ पे जो कोल है उसकी शॉर्टेज देखने को मिल रही है। जिस तरीके से यहाँ पे आप कह सकते हैं अगर ये जो कोल का इंपोर्ट है ये कम होता जाएगा और इसका आप कह सकते हैं इंटरनेशनल लेवल पे प्राइस हाई भी होता जाएगा, जिस हिसाब से हमें ये बातें देखने को मिलती हैं। हमारी गवर्नमेंट इसके लिए क्या काम कर रही है, क्या वो लोग इसके बारे में चिंतित है या नहीं, इसके बारे में बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे एक इंटर मिनिस्ट्रियल टीम बनाई गई है जिसके अंदर यहाँ पे पावर एंड रेलवे मिनिस्टर्स हैं, Coal India Limited, the Central Electricity Authority and Power System Operation Corporation है। ये सभी क्या कर रहे हैं इस टाइम पे मॉनिटर कर रहे हैं जो भी सप्लाई हो रही है कोल की Thermal Power Plant के अंदर। साथ ही साथ हमारी गवर्नमेंट ये भी देख रही है कि जो भी हमारे थर्मल प्लांट्स हैं वहाँ पे जो आप कह सकते हैं कोल जो दिया जा रहा है, जो वहाँ पे इंपोर्ट होता है वहाँ तक पहुँचाया जाता है, वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं यहाँ पे बूस्ट दिया जाए, जो भी उनकी डिमांड है उसको काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ करा जाए और जिस हिसाब से यहाँ पे सप्लाई देनी चाहिए कोल की उसको भी बढ़ाया जा सके। काफ़ी सारी यहाँ पे ये बताया जा रहा है हमारे पावर मिनिस्टर के द्वारा कि नई यहाँ पे प्रोडक्शन हो रहे हैं कई सारी माइनिंग से, उनके काफ़ी सारे यहाँ पे क्लियरेंस जो है वो मिल चुके हैं ज़मीन से रिलेटेड। काफ़ी सारी ऐसी बातें हैं, कई जगहों पे ज़मीन के लिए क्लियर कर दिया गया है, बिडिंग हो चुकी है एमडीओ से। एमडीओ क्या होते हैं? माइन डेवलपर एंड ऑपरेटर होते हैं। उनकी यहाँ पे अभी ऑन गोइंग भी है, कुछ को मिल चुका है, कुछ के लिए यहाँ पे जो लैंड है वो अवेलेबल करवा दी गई है। तो हमारी जो मिनिस्ट्री है इस टाइम पे बिल्कुल एक्टिव है, वो इन सब कामों में तैयार है। इसके साथ साथ एक और मैं बता दूँ यहाँ पे कि ओवरऑल अगर हम लोग बात करें जो Thermal Power Plant हैं वहाँ पे 263 रैक्स जो हैं कोल के डिस्पैच किए जाते हैं। तो ये बताया गया कि मंडे से ये चीज़ें चालू हो जाएंगी और उसके बाद संडे को आप कह सकते हैं 248 रैक्स जो हैं वो डिस्पैच कर दी जाएंगे। तो हमारी जो गवर्नमेंट है ये ये कहती है कि अब आप कह सकते हैं यहाँ पे इनके हिसाब से जो कोल लाइन है वो अब इंक्रीज हो जाएगी, लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है। ओके, तो ये थी पूरी वीडियो जहाँ पे मैंने आपको यहाँ बताया है कि जो Coal Crisis था वो किस वजह से था और हमारी गवर्नमेंट उसके लिए क्या कर रही है, क्या कदम उठाए गए हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में। I hope कि इस वीडियो से आपको हेल्प हुई होगी। अगर हुई है तो शेयर कीजिए वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लो, लोगों तक पहुंचाइए जिससे कि हमें मोटिवेशन मिल सके। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।